हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे एंड आप सेशंस को एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज का जो सेशन है उसमें हम बात करेंगे आपके पास isotope, isobar, isotones and isoelectronic species के बारे में एंड कुछ एग्जांपल्स देखेंगे। प्रीवियस में हमने एटम्स के बारे में पढ़ा था, जहां पे आपने देखा था कि जब भी हम बात करते हैं आपके पास एटॉमिक नंबर की, तो मोजले जो, जो मोजले थे उन्होंने ऑन द बेसिस ऑफ जो पीरियोडिक टेबल था उसको एटॉमिक नंबर के बेसिस के ऊपर आपके पास सेट किया था। और एटॉमिक नंबर होता क्या था आपके पास, किसी भी एटम का नंबर ऑफ प्रोटॉन, ठीक है, क्या कहते हैं आपके पास नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो होते हैं उन्हीं को जो है हम बेसिकली एटॉमिक नंबर मानते हैं, क्योंकि प्रोटॉन का जो अमाउंट है वो आप देखते हो हमेशा इक्वल रहता है। और जब आप बात करते हो मास की, कि कोई भी एटम है उसका आपके पास जो मास है वो क्या होगा, उसका मास नंबर की वैल्यू क्या होगी, तो वो आप निकालते हो नंबर ऑफ प्रोटॉन, यानी जो प्रोटॉन है उनका टोटल वेट कितना है, प्लस साथ ही में आपके पास जो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स हैं उन्हीं के वेट्स के ऊपर कैलकुलेट करते हो। ये फॉर्मूला भी आपके पास बन जाता है, mass number is equal to number of proton plus number of neutron. यानी यहां से आप प्रोटॉन भी निकाल सकते हो, न्यूट्रॉन भी निकाल सकते हो, मास भी निकाल सकते हो, डिपेंड करता है आपको कौन कौन सी वैल्यू यहाँ पे गिवन है। कभी कभी क्या होता है कि आपके पास कहीं पे आप चेक करते हो तो कभी मास की वैल्यू चेंज कर रही है, कहाँ पे नंबर ऑफ प्रोटॉन चेंज कर रहे हैं, या कहीं पे आपके पास नंबर ऑफ न्यूट्रॉन चेंज कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो एटम होते हैं उनकी प्रॉपर्टी भी चेंज हो जाती है। इसीलिए आपके पास फोर कॉन्सेप्ट यहाँ पे निकल के आते हैं। फर्स्ट आपके पास होता है Isotopes. देखिए आप एग्जाम्पल से इजिली समझ लेंगे। आइसोटोप आपके पास हो गया, आइसोबार आपके पास हो गया, Isotones आपके पास हो गया, है ना, एंड Iso electronic स्पेसेस आपके पास हो गई। अब यहां से एक ट्रिक मैं आपको बताऊंगा जिसकी हेल्प से आप इनको इजीली समझ लेंगे और आपको याद रखने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। आई होप ये फॉर्मूला आपने याद कर लिया होगा जो यहाँ पे आपके पास लिखा गया है, mass number is equal to number of proton plus number of neutron. अब देखो जितने भी ये टर्म्स हैं इनमें कुछ चीजें कॉमन होती है, कुछ चीजें आपके पास डिफरेंट होती है। अब इसको बेस्टली समझिए। देखो आप कभी भी किसी भी एटम को पढ़ते हो, एलिमेंट को देखते हो, तो हम वहां पे हमेशा एक टर्म यूज करते हैं दे Isotopes, है ना। हम चेक करते हैं जो एटम्स होते हैं, जो आपके पास एलिमेंट्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट आइसोटोप की टोप की फॉर्म में निकलते हैं। जैसे आपके पास बेस्ट एग्जाम्पल है इसका हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के आइसोटोप आपके पास होते हैं, जैसे कोबाल्ट 60 है आपके पास, आपको पता है कैंसर थेरेपी में यूज होता है जो कोबाल्ट 60 होता है, है ना। तो डिफरेंट डिफरेंट वेरी करते हैं। कोबाल्ट के बहुत ज्यादा आइसोटोप आपको देखने को मिलते हैं। हाइड्रोजन के तीन होते हैं, एक आपके पास बेसिकली प्रोटियम हो गया, ड्यूटीरियम हो गया, ट्रिटियम हो गया, है ना। तो आप ऐसे लिखते हो H one one, H one two, H one three, और आपको पता है नीचे तो इसका एटॉमिक नंबर होता है, क्या होता है, एटॉमिक नंबर। तो क्या बन गया आपके पास, सेम एटॉमिक नंबर। क्या है आपके पास, जो उनका एटॉमिक नंबर है वो आपके पास क्या है, सेम है, लेकिन जो मास नंबर है वो क्या है आपके पास, डिफरेंट है। Clear clear. Protium, deuterium, tritium क्या हो गया आपके पास यहाँ पे। तो ये क्या है, एक आइसोटोप के एग्जाम्पल है। आइसोटोप क्या होंगे आपके पास, ऐसे एलिमेंट जिनका जो मास नंबर है वो डिफरेंट होता है, लेकिन जो एटॉमिक नंबर है वो सेम होता है। एटॉमिक नंबर सेम होने का मतलब है वो ही एलिमेंट है, लेकिन इनका मास बढ़ रहा है। मास किसकी वजह से होता है, देखो number of proton and number of neutron की वजह से होता है, यानी कुछ ना कुछ वैल्यू है जो इंक्रीज कर रही है। तो आपके पास प्रोटॉन तो आगे नीचे, दैट इज अ वन, प्रोटॉन की वैल्यू आ गई, न्यूट्रॉन निकाल सकते हो, परली तरफ जाएगा माइनस करेगा, तो इसमें जीरो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन आएंगे, इसमें वन नंबर ऑफ न्यूट्रॉन आएंगे जो सेकंड वन है, और इसमें देखेंगे तो दो आएंगे, यानी नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जो है यहाँ पे वो अलग है। इसी फॉर्मूले से आप कैलकुलेट कर सकते हो, बहुत बड़ा टास्क नहीं है। यानी आइसोटोप आप कैसे समझ सकते हो, प्रोटियम, ड्यूटेरियम एंड ट्रिटियम की हेल्प से। क्लियर। अब देखिए आइसोबार, बार क्या होता है, बार बेसिकली प्रेशर को रिप्रेजेंट करती है टर्म, है ना। जब आप थर्मोडायनेमिक्स की टर्म्स पढ़ाएंगे वहां पे आप देखोगे। तो आइसोबार आपके पास, बार क्या बन गया, जो प्रेशर। अब देखिए ऐसा समझ लीजिए जो आइसोटोप का उल्टा है ना वो आपके पास बार है, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा आपके पास, जहां ऊपर जो चीज डिफरेंट है यानी सेम मास नंबर, यहाँ पे क्या होता है आपके पास जो मास नंबर है वो सेम हो जाता है, but different atomic number. Clear. जैसे इन सीक्वेंस को लिखा है उसी तरह से आप याद कर सकते हो। क्या हो गया, आइसोटोप का उल्टा आइसोबार, प्रेशर होता है ना बार, तो प्रेशर पड़ा और टर्म क्या हो गया आपके पास, उल्टी हो गई। फॉर एग्जाम्पल जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो आपके पास 40 के 19 पोटाशियम हो गया आपके पास, ठीक है। आ, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इनका जो मास है वो सेम है। देखो मास नंबर सेम है 40 40, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो इनके एटॉमिक नंबर है वो अलग है दोनों के, दोनों एलिमेंट ही अलग है, दो एलिमेंट का सेम एटॉमिक नंबर थोड़ी होगा। क्लियर। तो ये क्या होता है आपके पास, उल्टा होता है। आइसोटोन, टोन से बनता है न्यूट्रॉन, ठीक है। न्यूट्रॉन्स और tones both are same terms, है ना। देखो टोन न्यूट्रॉन एक ही चीज है, तो बस न्यूट्रॉन को पकड़ लो यहां से, हो गया आपका यहां से क्वेश्चन, है ना। न्यूट्रॉन को पकड़ लो, हो गया। तो इसके जैसे एग्जांपल है मेरे पास thirty, fifty one, sorry fifty one नहीं, S I silicon and thirty one phosphorus fifteen.
अगर आप इसमें नंबर ऑफ न्यूट्रॉन कैलकुलेट करोगे तो वो क्या होंगे, चेक कर सकते हो आप, थर्टीन है, फोर्टीन है, है ना। माइनस करेंगे कितना आएगा आपके पास, देखो एक एक बढ़ा है, इसमें एक बढ़ गया, इसमें भी एक बढ़ गया, इक्वल आएंगे। तो इसमें क्या होता है, नंबर ऑफ जो न्यूट्रॉन्स हैं वो क्या होते हैं आपके पास, इक्वल होते हैं, ठीक है। लेकिन जो मास नंबर है वो क्या होना चाहिए, डिफरेंट होना चाहिए। क्लियर? एग्जाम में आ जाते हैं वेरियस वेरियस क्वेश्चन आपके पास आ जाते हैं, तो अब तो आपको इजीली समझ आ गया। Tone neutron, they have a same number of neutron but different mass number. Isobar, they have a same mass number but different atomic number. Isotope में भी क्या होता है आपके पास, जो मास है वो क्या हो जाता है, डिफरेंट हो जाता है, एटॉमिक नंबर सेम हो जाते हैं। आइसो, आइसो टर्म रिप्रेजेंट करता है सेम को, ठीक है। आइसो टर्म किस चीज को रिप्रेजेंट करती है, सेम को, यानी एक चीज जो है इनमें कोई ना कोई सेम होगी। यहाँ पे क्या है, आइसोटोप, टोप जो टोप के ऊपर चीजें होती है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज यानी they have a same number of electron, ठीक है, इलेक्ट्रॉन सेम होंगे इन डिफरेंट एलिमेंट। जब डिफरेंट एलिमेंट है तो एटॉमिक नंबर भी क्या होंगे उनके, डिफरेंट होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल ले लेते हैं, ओ टू नेगेटिव, आपके पास F negative, N A positive, M G two positive, A L three positive. अगर आप इन सभी को चेक करोगे तो ये सारे ही स्टेबल हैं और नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को फॉलो कर रहे हैं। क्लियर? ठीक है, तो इन सभी का जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं आप चेक करोगे वो सभी में इक्वल ही होंगे। इसने दो गेन कर लिए हैं, इसने एक गेन कर लिया है, ठीक है। इसमें कितने होते थे, नाइन होते थे, एक गेन करके दस हो गए, है ना। इसमें कितने होते थे आपके पास, आठ होते थे, दो गेन करके दस हो गए। इसके पास ग्यारह थे, एक लॉस करके दस हो गया। इसने दो लॉस कर दिए दस हो गए, तीन लॉस कर दिए दस हो गया, ठीक है। इस तरह से जो सभी के अंदर टेन टेन हो गए, समझ गए, ठीक है। क्या देखा आपने, सबसे पहले आपके पास था जो मास नंबर है वो क्या होता है आपके पास, number of proton plus number of neutrons. Clear? First trick थी आपके पास फॉर Isotopes के लिए, protium, deuterium, tritium, H one one, H one two, H one three, है ना। तो प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, एंड यहीं से आपके पास लग गया they have a same atomic number but different mass number. इसी का उल्टा था आपके पास आइसोबार, उल्टी प्रोसेस थी, यानी क्या हो जाएगा आपके पास, जो मास है वो सेम हो जाएगा, है ना। मास क्या हो जाएगा आपके पास, सेम हो जाएगा, लेकिन जो एटॉमिक नंबर है आपके पास वो क्या हो जाएंगे यहाँ पे, डिफरेंट हो जाएंगे। ओके, यही चीज आपने देखा Isotones में, जो टोन है they have a same number of neutron.
same number of neutron और Iso electronic में आपने देखा same number of electron. Clear? छोटा सा कॉन्सेप्ट है और आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में with the interesting short tricks के साथ। तब तक के लिए thank you and have a nice day.